ये कहानी है शहर के नामचीन एजुकेटर सैम की। सैम ब्लू बे नाम के एक हाई स्कूल में एक guidance counselor होने के साथ साथ एक बोटिंग इंस्ट्रक्टर भी है। सैम के ऊपर उसी के स्टूडेंट के द्वारा दो रेप केस फाइल्स किए जाते हैं और आगे जाकर इस केस में ऐसे ऐसे टर्न्स एंड ट्विस्ट आते हैं जिसे देखकर आपको बॉलीवुड के एक मूवी दृश्यम की याद आ जाएगी। यदि आपको सस्पेंस और थ्रिलर मूवीज पसंद है तो आज आप अपनी स्क्रीन से अपनी आंखें हटा ही नहीं पाओगे। मूवी की स्टार्टिंग होती है ब्लू बे स्कूल को दिखाने से, जहां सैम एक काउंसलिंग सेशन ले रहा था सेक्स क्राइम्स के ऊपर, और सैम ने इसके लिए पुलिस डिपार्टमेंट के दो डिटेक्टिव्स रे और ग्लोरिया को भी बुलाया था। जब सैम रे को इस टॉपिक पर बोलने के लिए इनवाइट करता है तब एक लड़की सूजी रे को गालियां देते हुए वहां से भाग जाती है। बाद में हमें पता चलता है कि पास्ट में एक बार रे ने सूजी को ड्रग्स लेने के जुर्म में जेल भेजा था और इसीलिए सूजी उसे कुछ खास पसंद नहीं करती। उसके बाद हम देखते हैं कि रे बोटिंग क्लास से जब वापस आता है तब कैली नाम की एक लड़की आकर रे से पूछती है कि क्या मैं आपकी कार को वॉश कर सकती हूँ? एंड रे कैली की बात से अग्री कर जाता है। कैली एक काफ़ी रिच फैमिली से बिलोंग करती है, लेकिन इसके बाद भी वो रे की कार वॉश करने के लिए तैयार थी क्योंकि रे पूरे ब्लू बे स्कूल की लड़कियों का क्रश था। सारी लड़कियां उसकी अटेंशन चाहती थी। फिर हम देखते हैं वीकेंड पर कैली अपने एक दोस्त के साथ रे की कार वॉश करने के लिए आती है। कार वॉश करते वक्त कैली पूरी तरह से भींग जाती है और वो उसी हालत में अपनी दोस्त को घर भेजकर रे से मिलने के लिए उसके घर के अंदर चली जाती है। कैली घर के अंदर जाती है और उसे देखकर रे को कुछ कुछ होता है, लेकिन फिर इन दोनों के बीच क्या होता है वो हमें नहीं दिखाया जाता एंड ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कैली काफी खराब हालत में रे के घर से बाहर आती है और रोते हुए अपने घर भाग जाती है। घर पर हम कैली की मॉम सांद्रा को देखते हैं जो किसी के साथ सुख प्राप्ति क्रिया कर रही थी, मतलब कि इंटीमेट हो रही थी। सांद्रा को पता चल जाता है कि कैली घर आ चुकी है। जब वो कैली को देखने जाती है तब उसे पता चलता है कि कैली रो रही है। कारण पूछने पर वो बताती है कि सैम ने उसका रेप किया है। ये सुनकर सांद्रा गुस्से से आग बबूला हो जाती है और वो कैली के साथ सीधे पुलिस स्टेशन पहुंच जाती है, जहां पर ऑफिसर रे और ग्लोरिया उसके रिपोर्ट्स लिखते हैं और कैली का बयान भी लेते हैं। अपने बयान में कैली उन्हें एक बात ये बताती है कि सैम ने उससे कहा था कि छोटी लड़कियां कभी उसे संतुष्ट नहीं कर सकती। कैली की बातों को सुनकर ग्लोरिया को लगता है कि कैली झूठ बोल रही है, लेकिन इसके बाद भी उनका हेड उन्हें इस केस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए कहता है। देखते ही देखते ये बात पूरे शहर में फैल जाती है कि सैम ने एक हाई स्कूल गर्ल का रेप किया है। सैम को भी अपने एक दोस्त के थ्रू ये बात मालूम पड़ जाती है और उसे पता चलता है कि जल्द ही मैनेजमेंट उसे स्कूल से सस्पेंड कर देगी बिना उसकी कोई बात सुने।
सैम बेकसूर था, इसीलिए वो अपने साइड से भी केनेथ नाम का एक लॉयर हायर करता है। उसी दिन सैम की गर्लफ्रेंड भी उसके साथ ब्रेकअप कर लेती है क्योंकि उसे कैली की बात सच लग रही थी, इसीलिए। फिर रात में घर वापस जाते समय सांद्रा का एक आदमी सैम के गाड़ी को टक्कर मार उसे बहुत बुरी तरह से पीट देता है। सैम उस आदमी का पीछा छुड़ाकर अपने घर वापस चला जाता है। तब सैम अपने घर में भी काफी डरा सा रहने लगता है। अगले दिन केनेथ उससे मिलने आता है और सैम को एक बात बताता है कि एक साल पहले जब कैली के डैड ने सुसाइड किया था तब उसका मानसिक संतुलन हिल गया था और वो एक दो बार घर छोड़कर भी भाग चुकी थी। और दूसरी तरफ तुम्हारा बैकग्राउंड पूरी तरह से क्लीन है, हम इसी बात को कोर्ट में रखेंगे, इससे हमारी काफी हेल्प होगी। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि सूजी कॉल करके ऑफिसर रे और ग्लोरिया को बुलाती है और उन्हें बताती है कि एक साल पहले सैम ने सेम कैली वाली हरकत मेरे साथ भी की थी, मतलब कि कैली भी सैम को रेपिस्ट कह रही थी। सूजी उन दोनों को एक और बात बताती है कि सैम ने उसका रेप करने के बाद उससे कहा था कि तुम छोटी लड़कियां कभी भी मुझे संतुष्ट नहीं कर सकती। एंड ये सेम बात कैली ने भी इनसे कही थी और इसी के आधार पर सैम को अरेस्ट कर लिया जाता है। उसके बाद हमें इस केस की सुनवाई का दिन दिखाया जाता है। कैली सबके सामने अपना बयान देती है और उसके बाद केनेथ सूजी को कटघरे में बुलाता है सवाल जवाब करने के लिए। केनेथ सबके सामने ये बात साबित कर देता है कि सैम सूजी का काफी अच्छा दोस्त था। सूजी जब भी मुसीबत में होती तब वो सैम को ही फोन किया करती थी। उसके बाद केनेथ सबको एक बात बताता है, जिस तारीख को सैम ने सूजी का रेप किया था उसके ठीक एक महीने बाद सूजी एक मुसीबत में फंस गई थी और अपनी मदद के लिए उसने सैम को ही बुलाया। अब अगर सैम ने उसका रेप किया था तो सूजी ने उसे अपनी मदद के लिए क्यों बुलाया था? सूजी के पास इसका कोई जवाब नहीं था। एंड लास्ट में हार मानकर सूजी सबको सच बता देती है कि सैम निर्दोष है, उसने कुछ नहीं किया था, ना तो सूजी के साथ और ना ही कैली के साथ। सूजी बताती है कि वो बस सैम को परेशान करना चाहती थी, वो भले ही उसका दोस्त था लेकिन पिछली बार जब उसे ड्रग्स के जुर्म में जेल भेजा गया था तब सैम ने उसकी बिल्कुल मदद नहीं की थी और सूजी इसी का बदला लेना चाहती थी। दूसरी तरफ कैली भी सैम से नाराज थी क्योंकि कैली सैम से प्यार करती थी लेकिन सैम उसे थोड़ा सा भी भाव नहीं देता था और कैली को ये बात भी मालूम पड़ गई थी कि उसके डैड के मरने के बाद सैम उसकी मॉम के साथ रंगरलियां मनाया करता था, मतलब कि सेक्स किया करता था। और इसी वजह से इन दोनों ने मिलकर सैम को फंसाने का प्लान बनाया। ये सुनकर कैली अपना आपा खो देती है और सूजी पर अटैक कर देती है। कैली को अरेस्ट कर लिया जाता है और सैम को बाइज्जत बरी कर दिया जाता है। अब कैली को जेल जाने से बचाने के लिए उसका सांद्रा का लॉयर सैम के साथ एक सेटलमेंट करता है कि सैम को बहुत सारे पैसे दिए जाएंगे और इसके बदले सैम को अपना केस ड्रॉप करना होगा। सैम इस चीज़ के लिए अग्री हो जाता है। अब उसके बाद हम अगले सीन में देखते हैं कि एक रात सैम एक होटल में जाता है जहां पर पहले से ही कैली थी और यहाँ पर ये चीज़ रिवील होती है कि अब तक जो कुछ भी हुआ ये सब इनका ही प्लान था।
और इनके प्लान में सूजी भी शामिल थी। ये सब कैली ने इसलिए किया था क्योंकि उसे पता था कि उसके डैड उसके लिए बहुत सारे पैसे छोड़कर गए हैं, लेकिन जब तक उसकी मॉम जिंदा है तब तक कैली उन पैसों का इस्तेमाल अपने हिसाब से नहीं कर सकती थी। तो अपनी माँ से पैसे ऐंठने के लिए कैली ने ये सारा षड्यंत्र रचा। उसके बाद ये तीनों बहुत सारे पैसे मिलने का जश्न मनाते हैं और तीनों साथ में इंटीमेट होने लगते हैं। दूसरी तरफ हम ऑफिसर रे को देखते हैं जिसे कुछ अभी भी कुछ तो गड़बड़ लग रहा था। वो सैम के अकाउंट डिटेल्स को चेक करता है और उसे पता चलता है कि सैम को जो पैसे मिले थे वो तीन अलग अलग अकाउंट्स में भेजे गए और इसी से रे को उन तीनों पर शक हो जाता है कि ये तीनों मिले हुए हैं। अब रे इन तीनों को अलग अलग करने के लिए एक गेम खेलता है और सबसे पहले वो कैली के पास जाकर कहता है कि पैसे के तीन हिस्से अच्छे नहीं लगते, देखना आगे चलकर सैम और सूजी तुम्हें मार देंगे क्योंकि दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं। फिर वो सूजी के पास भी जाता है और उसे कैली और सैम के खिलाफ भड़का देता है। सूजी गुस्सा होकर सीधे कैली के पास चली जाती है। दोनों मिलकर सैम को फ़ोन लगाते हैं और सैम उन्हें कॉल पर समझाता है कि पुलिस बस उनके साथ गेम खेल रही है, जो जैसा चल रहा है वैसा चलने दो, सब अपने आप ठीक हो जाएगा। सूजी का पीछा करते हुए सैम भी वहां आ गया था और एक डिवाइस की मदद से उसने उन तीनों की बात भी रिकॉर्ड कर ली थी। सैम के फ़ोन काटने के बाद भी कैली और सूजी दोनों झगड़ा करने लगते हैं और झगड़ते झगड़ते ही दोनों सेक्स करने लगते हैं और रे ये सारी चीज़ें भी रिकॉर्ड कर लेता है। अगले दिन रे उन रिकॉर्डिंग को अपने हेड को दिखाता है, लेकिन उसका हेड रे पर चिल्लाने लगता है कि तूने जो कुछ भी रिकॉर्ड किया है सेक्स वुक्स वगैरह, उसकी वजह से उल्टा हम पर ही केस हो सकता है। और वो रे से कहता है कि ये केस अब खत्म हो चुका है और तुम भी इसे भूल जाओ। और उसके बाद आगे एक रात को सैम, कैली और सूजी के जगह पर मिलते हैं, जहां सैम और कैली मिलकर सूजी का मर्डर कर देते हैं और उसकी लाश को ठिकाने लगा देते हैं। कुछ दिनों बाद सूजी की मॉम मिसिंग कंप्लेन फाइल करती है और रे छानबीन करते हुए उसी जगह पर आ पहुंचता है जहां पिछली बार सैम, कैली और सूजी मिले थे। वहां पर रे को किसी का दांत मिलता है और वो अपनी पूरी टीम को वहां बुला लेता है। उसे लग रहा था कि सैम ने ही सूजी का मर्डर किया है, लेकिन ग्लोरिया को भी लग रहा था कि सैम निर्दोष है। उनका हेड भी रे को सैम से दूर रहने के लिए कहता है। इस वजह से रे ग्लोरिया को आज रात सैम पर नजर रखने के लिए भेज देता है। सैम उसे देख लेता है और फिर वो ग्लोरिया को अपने साथ लेकर जाता है और ग्लोरिया को बताता है कि सूजी का मानसिक संतुलन हिला हुआ है। उसने पहले भी कैली और उसकी मॉम सांद्रा को मारने की धमकी दी है। वो ग्लोरिया को इसके सबूत भी देता है। दूसरी तरफ हम रे को देखते हैं जो कैली पर नजर रख रहा था। जब कैली अकेली थी तब रे उससे बात करने के लिए उसके पास चला जाता है। रूम के अंदर क्या होता है वो हमें नहीं दिखाया जाता, बस कुछ गोलियां चलने की आवाज़ आती है और रे उस कमरे में जख्मी हालत में बाहर आता है।
और कैली की मौत हो जाती है। रे से जब इस चीज़ के बारे में पूछा जाता है तब वो बताता है कि रे बस उनसे बात करने के लिए गया था, लेकिन कैली ने उस पर अटैक कर दिया और सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए उसे कैली के ऊपर फायर करना पड़ा, जिस वजह से कैली की मौत हो गई। कमेटी रे को इस चीज़ के लिए सस्पेंड कर देती है क्योंकि पास्ट में भी रे ने सेम गलती की थी। अब कैली की मौत हो गई थी और सबको लगने लगा था कि कैली ने ही सूजी को मारा होगा, इसीलिए इस केस को क्लोज कर दिया जाता है। उसके बाद हम सैम को देखते हैं जो बीच पर चिल मारने के बाद अपने रूम में जाता है तो हम देखते हैं वहां पर रे पहले से ही मौजूद था। और यहाँ पर एक और बड़ा खुलासा होता है कि यहाँ जो कुछ भी हुआ था ये सब इन दोनों का प्लान था। रे सैम से अपने हिस्से के पैसे मांगता है और रे उसे बताता है कि पैसे मिलने में अभी 2 दिन लगेंगे, तब तक वो वहाँ पर चिल कर सकता है। उसके बाद सैम रे को अपने साथ बोट पर लेकर जाता है और मौका देखकर सैम रे को पानी में गिरा देता है, लेकिन रे बचकर फिर से बोट पर चढ़ जाता है। लेकिन तभी वहाँ सूजी आ जाती है जो रे को एक एरो से मारकर पानी में फेंक देती है। और यहाँ हमें पता चलता है कि सूजी कभी मरी ही नहीं थी, ये सारा प्लान सूजी का ही था और उसी ने कैली को अपने मर्डर के जुर्म में फंसाने के लिए अपने दांत वहां पर निकाल कर रखे थे। साइड में हम ग्लोरिया को देखते हैं जो सूजी के ग्रैंड मदर के पास आई थी पूछताछ करने के लिए। वहां पर ग्लोरिया को पता चलता है कि एक बार रे ने सूजी को ड्रग्स रखने के जुर्म में अरेस्ट किया था, लेकिन असल में वो ड्रग्स भी उसी रे ने ही दिया था क्योंकि सूजी ने रे को एक मर्डर करते हुए देख लिया था। इसीलिए सूजी किसी को कुछ बोले ना, इसीलिए रे ने उसे ड्रग्स दिया और ड्रग्स लेने के जुर्म में उसे अरेस्ट कर जेल में डाल दिया। इसी वजह से सूजी रे को हेट करती थी। फिर हम सूजी को देखते हैं जहां वो सैम को भी एक ड्रिंक में पॉइजन मिलाकर पिला देती है और वो सैम को भी मार डालती है। सूजी ने सैम को क्यों मारा, इसका जवाब हमें ग्लोरिया और सूजी के ग्रैंड मदर की बातों से मिलता है। सूजी की ग्रैंड मदर बताती है कि सैम का कैरेक्टर काफी ढीला था। सूजी की जो माँ थी वो किसी वक्त में सैम की गर्लफ्रेंड हुआ करती थी और सूजी उन्हीं दोनों की बेटी है, लेकिन सैम सूजी के पैदा होने से पहले ही वहां से भाग गया था और सूजी के पैदा होने के बाद उसकी मॉम की भी डेथ हो गई थी और इसी वजह से सूजी सैम को भी हेट करती थी। ग्लोरिया को सूजी के अंकल से एक बात मालूम पड़ती है कि सूजी का IQ 200 के आसपास था, इसीलिए उसे जो भी चाहिए होता था वो सूजी पा लेती थी। सूजी जो ठान लेती है वो करके रहती है। एंड उसके बाद हमें सूजी का मास्टर प्लान बताया जाता है। सूजी ने एक बार कैली और सैम को इंटीमेट होते हुए देख लिया था और उनकी तस्वीरें ले ली थी और फिर उसने सैम को ब्लैकमेल कर अपने प्लान में शामिल किया था। सूजी को ये बात भी मालूम थी कि रे भी एक वाहियात इंसान है, इसीलिए सैम से कहकर उसने रे को भी अपने प्लान में शामिल कर लिया और अपने प्लान को एग्जीक्यूट किया। फिर मूवी के लास्ट सीन में हम केनेथ और सूजी को साथ में देखते हैं और हमें यहाँ पता चलता है कि केनेथ हमेशा से सूजी के साथ था। अब लास्ट में सूजी को पैसे मिल जाते हैं जिससे वो फिर से अपनी ज़िंदगी की नई शुरुआत कर सकती थी। और बस इसी के साथ ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना ताकि आपको नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते।